S P C S education channel में स्वागत है मित्रों। आज का पॉइंट है सार्वभौमिकरण एवं स्थानीयकरण, है ना। चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है यह। लघु परंपरा एवं बृहत परंपरा जैसे शब्दों से जुड़ा हुआ है, उसके परिप्रेक्ष्य में ही सार्वभौमिकरण एवं स्थानीयकरण को पढ़ना है। आइए चलते हैं पॉइंट की ओर। विद्वानों के अनुसार भारतीय समाज में लघु परंपरा तथा बृहत परंपरा के बीच सतत अंतःक्रिया के कारण परंपरा का प्रवाह लघु परंपरा से बृहत परंपरा की ओर तथा बृहत परंपरा से लघु परंपरा की ओर होता रहता है। मेरियट महोदय के अनुसार लघु परंपरा तथा बृहत परंपरा के बीच सतत अंतःक्रिया के कारण परंपरा का प्रवाह प्रायः दो प्रकार से होता है, सार्वभौमिकरण और दूसरा क्या है, स्थानीयकरण या देहातीकरण। चलिए, पहला पॉइंट है सार्वभौमिकरण, Universalization, ठीक है ना। सार्वभौमिकरण की चर्चा करेंगे। जब लघु परंपरा के सांस्कृतिक तत्व ऊपर की ओर अग्रसर होते हुए व्यापक क्षेत्र में फैलकर शिक्षित व्यक्तियों के बीच के जीवन शैली का अंग बन जाता है, तो इस प्रकार की प्रक्रिया को सार्वभौमिकरण कहा जाता है। मेरियट महोदय का मानना है कि जब परंपरा जन्म लेती है तो वह प्रारंभ में एक छोटे क्षेत्र में सीमित होती है। उसके बाद सार्वभौमिकरण की प्रक्रिया के द्वारा उस परंपरा का विस्तृत क्षेत्र में प्रसार हो जाता है और वह बृहत परंपरा का रूप ले लेता है। वाल्मीकि के दंत कथा के आधार पर रामायण की रचना की गई। बाद में तुलसीदास ने इसे पुनः हिंदी में रचकर इसे बृहत परंपरा का स्वरूप प्रदान किया। मेरियट महोदय ने किशनगढ़ी ग्राम के अध्ययन के आधार पर सार्वभौमिकरण की प्रक्रिया को समझाने का प्रयास किया है। उदाहरण एक, मेरियट ने अपने एक अध्ययन के दौरान पाया कि किशनगढ़ी ग्राम के लोग दीपावली के अवसर पर अपने मकानों की दीवारों पर चावल के सफ़ेद आटे से एक प्रतिमा बनाते हैं और उसकी पूजा करते हैं, जिसे सौरती देवी के नाम से जाना जाता है, जो कि एक लघु परंपरा का रूप है। बाद में धीरे धीरे इस पूजा का विस्तार ऊपर की ओर होता गया और इसका सार्वभौमिकरण हो गया और इस प्रकार से सौरती देवी का स्वरूप बदलकर लक्ष्मी का हो गया। इस प्रकार से सौरती देवी का लक्ष्मी के रूप में रूपांतर सार्वभौमिकरण की प्रक्रिया को व्यक्त करता है। दूसरा उदाहरण है, मेरियट महोदय ने दिया है।
मेरियट ने एक अध्ययन के दौरान पाया कि किशनगढ़ी ग्राम में लघु परंपरा के रूप में संपन्न होने वाले सालुनो त्योहार में महिलाएं अपने भाई बहन तथा माता पिता से मिलने मायके जाती है और ससुराल लौटने से पूर्व अपने भाई बहनों के सिर तथा कान पर जौ की बालें को रखती है और बदले में भाई उसे कुछ मुद्राएं प्रदान करता है और यह सालुनो त्योहार रक्षाबंधन के दिन ही मनाया जाता है। इसलिए मेरियट महोदय का मानना है कि रक्षाबंधन त्योहार की उत्पत्ति सालुनो त्योहार का ही एक सार्वभौमीकरण है। यही कारण है कि वर्तमान में किशनगढ़ी ग्राम में दोनों त्योहार एक साथ मनाए जाते हैं। देखिए अगला पॉइंट है स्थानीयकरण यानी देहातीकरण, है ना। मेरियट महोदय के अनुसार जब बृहत परंपरा के सांस्कृतिक तत्वों की गति नीचे की ओर उन्मुख होकर और संकुचित होकर कम क्षेत्रों में सिमट जाती है तो लघु परंपरा का रूप धारण कर लेती है, तो इस प्रक्रिया को स्थानीयकरण कहा जाता है। इस प्रकार से स्थानीयकरण की प्रक्रिया में बृहत परंपरा का स्वरूप बदलकर लघु परंपरा का रूप धारण कर लेता है। मेरियट ने महोदय ने स्थानीयकरण की प्रक्रिया को समझने के लिए किशनगढ़ी ग्राम से संबंधित दो उदाहरण प्रस्तुत किए। उदाहरण एक, एक पौराणिक कथा के अनुसार भगवान श्री कृष्ण ने ब्रज के ग्वालों के सामने यह मत प्रस्तुत किया कि हमें इंद्र देवता की पूजा नहीं करके गायों के चराने का जो स्थान है गोवर्धन, उसकी पूजा करनी चाहिए, गोवर्धन पर्वत की पूजा करनी चाहिए। भगवान श्री कृष्ण के इस मत से सहमत सहमत होकर ग्वाले लोग इंद्र देवता की पूजा छोड़कर गोवर्धन पूजा की पर्वत की पूजा करने लगे। इस कृत्य से इंद्र देवता क्रोधित होकर मूसलाधार बारिश करने लगे, परंतु भगवान श्री कृष्ण ने वर्षा से समस्त पानी की रक्षा करते हुए गोवर्धन पर्वत को अपनी एक उंगली पर उठाकर उसके नीचे समस्त प्राणी को लाकर रक्षा की। बाद में गोवर्धन शब्द का स्थानीयकरण हो गया और किशनगढ़ी ग्राम के ग्रामवासी अपने आंगन में सांकेतिक रूप में गोवर्धन पर्वत के स्वरूप को तैयार करने के लिए गोबरों का धन यानी गोबर प्लस धन लगाते हैं और दूसरे दिन गोबर से निर्मित इस सांकेतिक गोवर्धन पर्वत को तोड़कर उसका कुछ भाग ईंधन के लिए तथा कुछ भाग होलिका दहन के लिए रख लेते हैं।
इस प्रकार से मेरियट के अनुसार जब किसी बृहत परंपरा के सांस्कृतिक तत्वों की गति नीचे की ओर उन्मुख होकर उसके स्वरूप में परिवर्तन हो जाता है और वह लघु परंपरा बन जाता है, तो इस प्रक्रिया को स्थानीयकरण कहा जाता है। दूसरा उदाहरण है, मेरियट ने किशनगढ़ी ग्राम के एक अध्ययन के दौरान पाया कि वहाँ पर नवदुर्गा यानी नवरात्रि के अवसर पर स्थानीय देवी के रूप में नौरथा देवी की पूजा की जाती है। इसमें महिलाएं एवं बालिकाएं घर के बाहर की दीवार पर मिट्टी एवं गोबर से दस दिनों तक भिन्न भिन्न प्रतिमाएं बनाकर शाम के समय दीप प्रज्वलित कर उसकी पूजा करते हैं और गीत गाते हैं। मेरियट का मानना है कि बृहत परंपरा के रूप में मनाए जाने वाला नवदुर्गा का स्वरूप किशनगढ़ी ग्राम तक आते आते लघु परंपरा के रूप में परिवर्तित होकर स्थानीय क्षेत्र की नौरथा देवी का रूप धारण कर लिया और इस प्रकार से नवदुर्गा का स्वरूप बदलकर नौरथा देवी के रूप में स्थानीयकरण हो गया। इस प्रकार से भारतीय समाज में लघु परंपरा तथा बृहत परंपरा के बीच सतत अंतःक्रिया के परिणाम स्वरूप स्वतः ही सार्वभौमीकरण तथा स्थानीयकरण की प्रक्रिया संपन्न होती रहती है। इसके लिए किसी विशेष प्रयास की आवश्यकता नहीं होती है। देखिए, नीचे एक फिगर दिया हुआ है जिसमें आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि सार्वभौमीकरण और स्थानीयकरण कैसे होता है। देखिए, ये हो गया आपका सार्वभौमिकरण, ये क्या हो गया आपका स्थानीयकरण हो गया, ठीक है ना। इसको इस ढंग से आप घेर सकते हैं इसे करके, है ना, इस ढंग से आप घेर सकते हैं। ये कहाँ जा रहा है इधर ग्रेट ट्रेडिशन, ठीक है ना। फिर यहाँ से क्या आ रहा है यहाँ पर लिटिल ट्रेडिशन। अब फिर इसका लिटिल ट्रेडिशन का ट्रांसफॉर्मेशन किसमें हो रहा है, सार्वभौमिकरण में, है ना। और सार्वभौमिक ट्रांसफॉर्मेशन कहाँ हो रहा है, स्थानीयकरण में। तो ये होते रहता है, है ना। ये ग्रेट ट्रेडिशन और ये लिटिल ट्रेडिशन, बृहत परंपरा और ये लघु परंपरा के बीच सतत अंतःक्रिया हो रहा है, और जिस कारण से यह स्था-, स्थानीयकरण और, और इसका सार्वभौमिकरण होता रहता है, स्वतः होता रहता है, इसके लिए आवश्यकता नहीं पड़ती। बहुत इंपॉर्टेंट फिगर है, आप बना सकते हैं एग्जाम में, मार्क्स मिलेगा। इस तरह बहुत सारा फिगर है, चूँकि यह एक छोटा सा वीडियो के रूप में आपको इस जगह पर दे रहा हूँ, इसलिए यहाँ पर सब चीज़ों को वर्णन करना मुश्किल है। जब ऑनलाइन क्लास चालू होगा तो उसमें मैं इस सब चीज़ को फिगर बना के समझाऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद, है ना।